इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pramirol SR 0.52 Tablet का इस्तेमाल पार्किंसन रोग और रेस्टलेस लेग सिंड्रोम यानी कि पैरों को हिलाने की इच्छा के साथ या असहज और अप्रिय उत्तेजना के कारण होने वाले के इलाज में किया जाता है। यह शरीर की गतिविधियों को धीमा करके अत्यधिक झटकों का इलाज करने में मदद करता है। Pramirol SR 0.52 Tablet को खाने के साथ ही लेना चाहिए। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लें क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें और यदि आपने एक खुराक को याद किया है तो इसे याद करते ही लें। आपको कभी भी कोई खुराक नहीं छोड़नी चाहिए और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करना चाहिए। अपने डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद नहीं करना चाहिए। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभावों में मतली, शुष्क मुंह, थकान, मतिभ्रम, कब्ज और परिधीय शोफ शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद आने का भी कारण बनता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आप मूड में कोई असामान्य परिवर्तन, असामान्य रूप से उच्च सेक्स ड्राइव, जुआ खेलने की इच्छा या अनियंत्रित खर्च का विकास करते हैं, क्योंकि ये बहुत हानिकारक साबित हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।